गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स तो हम कक्षा ग्यारा की ओन्लाइन क्लासेज रारम कर चुके हैं और आपको एक वीडियो के जरिये सभी सब्चेक्ट्स के बारे में आपको बता दिया गया था मैं आपको कक्षा ग्यारा की मैथमेटिक्स पढ़ाऊंगा तो देखे जो विद्यार्थी साइंस में नोन मेडिकल यानि मैथमेटिक्स लेने के इच्चुक हैं उन्हें कौन-कौन से वीडियो पढ़ने हैं उनकी मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा देखे हिंदी और इंग्लिस तो मैंने आपको बताया था कोमन है आपको कलासेज देखनी है क्योंकि जो ग्रूप बनाया गया है उसमें सभी कलासेज आएंगी आपके पास ऐसा नहीं है कि आप सभी कलासेज देख लो physics, chemistry, math आपका जो combination रहेगा वो रहेगा PCM ठीक है यानि आपको देखनी है एक तो physics की कलास एक chemistry की कलास ठीक है और एक देखनी है आपको math की कलास तो चलो अब हम आते हैं हमारे topic पर तो आपने देखा कि हमने पिछले वीडियो में कौन के मापन के बारे में अच्छे से आपको समझा दिया है बहुत पहले मैंने आपको वीडियो upload कर दिया था आपके लिए और कुछ विद्यारती उन्हें देख भी लिया है अगर वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो ये वीडियो आपकी समझ में नहीं आएगा इस वीडियो को समझने के लिए आपको पहले वीडियो नमबर फर्ष्ट बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा एक नोटबुक ले लिजिए उसमें अपने नोट्स बनाईए सारी बात को बड़े ध्यान से सुनिए क्योंकि जो मैट्स का जो सिस्टम है ठीक है ये एक चैन की तरह है चैन में से अगर बीच में से एक भी अगर कड़ी तूट गई तो आपको समझाना बंद हो जाएगा बस इस चीज़ का आपने विसेश ध्यान रखना है जल्द बाजी नहीं करनी है कि मैं फटा फट वीडियो खतम कर दूँ वीडियो खतम करने से कुछ नहीं होगा वीडियो को समझोगे तो कुछ होगा ठीक है तो चलो पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या पढ़ाया था पहले उसकी बात करते हैं देखो हमने आपको पढ़ाया था कौन का मापन हमारा टोपिक चल रहा था फिर मैंने आपको कौन के बारे में बताया था कौन, ठीक है, कौन के बारे में बताया था, कौन कितने परकार के होते हैं, दो परकार के, कौन कौन से, एक तो positive और एक negative, कौन दो परकार के होते हैं, एक तो positive, एक negative, ठीक है, जो कौन अपने पास में anti-clockwise, यानि घड़ी की विप आया मैंने देखो यह कौन आपके पास में यह जो नीचे की लाइन होती है इसको तो हम बोलते हैं इनिशियल लाइन या आप इसको बोल सकते हैं प्रारंबिक रेखा ठीक है और यह होती है टर्मिनल लाइन याने की अंतिम रेखा थोड़े इंगलिश के वर्ड भी बिटा आपको ध्यान रखने पड़ेंगे आदर डाल लेजिए यह वीडियो इसलिए आपके लिए पहले बनाए जा रहे हैं कि जब स्कूल ओपन हो ओफलाइन स्टडी जब आपकी स्टार्ट हो तब तक आप अपना बेस केलियर कर लें जो विद्यारती यह समझते हैं कि मैं कमजो उनके लिए भी यह बहुत बड़ा मुका है हमारे वीडियो को अगर आप बार बार देखेंगे तो जो एक कमजोर विद्यारती है जिसको लगता है कि मुझे मैथ नहीं आती वो भी अपना बेस बहुत बढ़िया तियार कर लेगा ठीक है तो यह हो गया पैटा अपने पास म बात है देखो इस तरह का अब इस एंगल की दिशा किया बता हो आप इस तरफ तो कौन सई पढ़ित घरी की दिशा यानि क्लोग वाई जिसको बोलते है दक्षिनावर्ध यह एंटी क्लोग वाई जिसको हम बोलते हैं वामावर्द यह कौन सदेव नेगिटिव होगा तो य लिए यह तो कोन की बात कोन हमारे पास में दो प्रकार के होते हैं फिर कौनों का मापन करने के लिए हमारे पास में देख़िए वैसे तो हमारे पास में तीन सिस्टम होते हैं पर हम दो ही बड़ेंगे ठीक है न? एक तो degree system एक होता है रेडियन सिस्टम कौन को मापने के दो तरीके होते है डिग्री और रेडियन डिग्री में क्या होता है डिग्री में जो एक समकौन होता है ना पैटा एक समकौन उसको 90 डिग्री के बराबर माना जाता है क्या माना जाता है 90 degree के बराबर ठीक है और एक जो degree होती है वो होती है 60 minute के बराबर और एक जो minute बटा एक dash लगाऊंगा तो उसका मतलब है minute और बटा एक minute बराबर होता है 60 second जैसे आप मालो समय को मापते हैं तो समय की बड़ी से बड़ी कई क्या होती है गंटा ठीक है गंटे के बाद में आप अगर मालो कोई मालो आपके पास में समय का एक छोटा सा अंस है जो एक गंटे से छोटा है तो आप उसको minute में मापेंगे अगर minute से भी छोटा है तो आप उसको second में मापेंगे इसी परकार कौन के बड़ी से बड़ी इस सिस्टम में अगर बात करें तो बड़ी से बड़ी इकाई जो होगी कौन की उसको डिग्री में मापा जाएगा उससे छोटी जो इकाई होगी उसको मिनिट में मापा जाएगा उससे भी छोटी होगी तो उसको सेकिंड में मापा जाएगा डिग्री मिनिट और स कि इसका सिस्टम हो गया ठीक है जैसे देखो आप दूरी बड़ी से बड़ी दूरी जो होती है मालो उसको आप किलो मिटर में मापते हैं किलो मिटर के बाद में आप उसको मिटर में मापते हैं मिटर के बाद में आप उसको सेंटी मिटर में मापते हैं ऐसे यानि कि जिस प्र तो आप इसको यूँ लिख सकते हैं, या फिर एक के ऊपर, जीरो लगाओगे ऐसे छोटा सा तो वो डिग्री बन गई, आप उपर छोटा सा C लगा दो ऐसे, C लगा दोगे तो वो डिग्री तो रिडियन हो गया, क्या हो गया, ठीक है, तो दो परकार के हमारे पास में इकाई ह naming जो पाई रेडियन होते हैं जिसमें हम कौन का मापन कर सकते हैं दिगरी तो आप समने पढ़ी है अब है रेडियन की बारी तो एक रिलेशन मैंने आपको बताए था कि जो पाई रेडियन होता है ना बैटा पाई रेडियन वो बराबर होता है किसके 180 degree के बराबर होता है बटा 180 degree के बराबर ठीक है ना तो जो एक अब सुनिए ये relation होता है बटा fix है कि πाई रेडियन सदेव 180 degree के बराबर होता है ठीक है ना अब देखो जैसे माल लो आज हम topic पढ़ेंगे कूण सा देखो इदर आज हम इस वीडियो में questions करने वाले हैं किसके degree को radian में बदलना change to degree in radian ठीक है ना यानि change angle degree to radian यानि कि हम कौन को degree से किस में बदलेंगे radian में ठीक है तो degree से radian में बदलना है या radian से degree में बदलना है तो इस relation से ही दोनों formula बनेंगे मैं आपको दोनों formula बना के दिखाता हूँ आपको देखो यहां लिखो आपकी सर पाई radian भी आपके पास relation क्या है कि पाई radian बराबर 180 degree तो आप मुझे बताइए अपने को degree से radian में बदलना है ना तो पहले degree लिखो आप बटा ऐसे लिख सकते हो इसको 180 degree बराबर पाई radian बटा लिख सकते हो ना आप इसको ऐसे कोई problem तो फिर आप को होगे कि सर एक degree बराबर क्या हो जाएगा बटा 180 इदर भाग में आ जाएगा तो आप को होगे पाई बटा में 180 radian ठीक है अब दोनों तरफ x से गुना कर दो x degree बराबर क्या हो जाएगा दोनों तरफ गुना करना है बटा इदर भी x से गुना हो जाएगा ये आपके पास में formula बन गया किसका degree से radian में प्रिवर्तित करना अगर किसी कौन को आप degree से radian में बदलना चाहते हैं तो आप मुझे ये बताओ एक शोट ट्रिक सिखाएगा तो आपको कैसे पता लगेगा कि आपको दिये गए कौन को किसे गुना करेंगे कि वो degree से radian में बदल जाए ठीक है यानि कि अगर आपको radian में बदलना है तो radian में कौन होता है πाई तो πाई उपर आएगा एक सोसी नीचे आएगा ठीक है अगर ऐसे ही अगर radian को degree में बदलना है तो आप कहेंगे सर्फ पाई radian बराबर क्या होता है बटा बोलो एक सो असी डिगरी होता है ना बटा पाई radian बराबर क्या होता है एक सोसी वही रिलेशन ले रहा हूँ तो एक radian बराबर क्या हो जाएगा देखिए एक radian बराबर हो जाएगा आपके पास में एक सो असी बटा में पाई डिगरी ठीक है तो अब दोनों तरफ आप एक से गुना कर दो तो एकस radian बराबर एक सो असी बटा में पाई इधर पटा एक से गुना की है ना देखो अब आप खुद ही देख लो दोनों फॉर्मूलों को कंपेर करके देखो डिगरी को जदी radian में बदलना है तो radian में कौन होता है पाई तो पाई उपर है 180 नीचे है जब radian को डिगरी में बदलना है तो डिगरी में कौन होता है 180 तो 180 उपर है पाई नीचे है तो इस बात का ध्यान रखें तो चलो ठीक है यह अपने पिछले वीडियो की सभी बाते हो गई आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे देखो कौस्चन्स करेंगे अपने कौन से डिगरी को radian में बदलना तो यह कौस्चन्स आपके सामने लिखे हुए काफी सारे कुछ मैं करवा रहा हूं कुछ आपसे पूछूँगा मैं ठीक है तो ध्यान दीजेगा मेरी बात अंपर ठीक है इसको मैं कर रहा हूं बेटा देखो चली तो सबसे पहले हम लेते हैं देखो 340 डिगरी सुनो बेटा आप फोर्मूला यहां लिख लेते हैं कि अगर आप डिगरी को रेडियन में बदलना है तो पाई बटा 180 से गुना करना पड़ेगा ठीक है जैसे मान लो कि मैंने आपको दिया 60 डिगरी बताओ 60 डिगरी का मान रेडियन में कितना होता है तो आप कहेंगे सर X की वैल्यू 60 रख दो इसमें या यह कह दो आपकि 60 को पाई बटा 180 से गुना कर दो तो 60 से कट गया 3 पर तो बोलो radian में कितना बोला जाएगा इसको pi बटा 3 radian ठीक है आप इस formula को याद रखना चाहे तो रख लीजिए वरना मैंने आपको short trick बता दिये जिसको भी degree से radian में बदलना है pi बटा x-o-c से गुना कर दो याद रखे 60 degree को बोलते है pi बटा 3 और 30 degree को क्या बोलते है 30 को मैंने pi बटा x-o-c से गुना कर दिया 6 पर कट गया बोलो कितना आ गया pi बटा 6 radian उपर छोटा c लगा दो ये भी क्या दरसाता है radian को ही दरसाता है इसी तह से 45 degree को आप क्या बोलते हो ये basic चीजे हैं ध्यान रखेगा 45 degree को क्या बोलते हो ठीक है 45 degree को radian में क्या लिखेंगे 45 को पाई बटा x-o-c से गुना कर दिया जिसको भी radian से degree में बदलना है pi बटा x-o-c से गुना करना है तो कितने बगड जाएगा 4 पर तो कितना आ जाएगा pi बटा में 4 radian pi बटा में 4 radian ठीक है अब आप 10 वाले जो बच्चे हैं ठीक है आपके पास 9 में ये परशनावली थी आपको याद पो तो ठीक है 9 में ऐसी radian degree वाली परशनावली आपके पास थी अब देखिए 60 भी हो गया तो नबबे की बात करते हैं नबबे को क्या लिखेंगे तो आप कहेंगे 90 को 90 degree को radian में बदलना है तो कितने से गुना करना पड़ेगा pi बटा 180 से ये लोजिक कर दिया 90 से बटा कितने बटा कितने बटा गया pi बटा 6 60 degree को बोलते है pi बटा 3 45 degree को बोलते है pi बटा 4 और 90 degree को बोलते है pi बटा 2 ठीक है अब कई विद्यारती पूछते हैं कि सर मतलब ये जो आपके पास में मतलब नॉर्मली लिखा आएगा ऐसे पहले तो 90 degree 45 degree अब जो आप 11th में आगे ना ज़्यादा तर आपके पास में कोन आएंगे radian में तो आपको पहचानना पड़ेगा कि कितने degree के बराबर है अगर आप instant हाथ औव हाथ ये देखना चाहते हैं कि ये कितने degree के बराबर होगा तो जितना radian आपको दे दिया जाए ना ठीक है उसमें πाई की जगे पर 180 रखके देख लेडा आप अगर मैं πाई की जगे 180 रखता हूँ दो का भाग दूँगा 90 ही तो आएगा तो पाई बटा 2 किस के बराबर होता है 90 के बराबर होता है अब यहां पाई की जगे 180 रखके देखो आप 3 का भाग दो कितना आएगा 60 तो आपको उसम पाई बटा 3 किस के बराबर होता है ठीक है 60 degree के बराबर यहां 180 रखके चेक करेंगे आप 180 में दिया भाग 6 का कितना आएगा 30 degree तो आप कहेंगे सर पाई बटा 6 होता है 30 degree के बराबर यहां 180 के अंदर 4 का भाग देंगे तो 45 degree आएगा ठीक है कई बार आप से पूछ लिया जाए कि बताओ 30 degree को रेडियन में क्या बोलेंगे आप होनमला थोना लगाओगे वहाँ पर आप कोगे कि सर 30 degree यानि 180 में मैं कितने का भाग दूँ कि 30 degree आएगा बताओ आप तो आप कोगे सर 180 में बाग देना पड़ेगा 6 का तो बेटा यह πाई बटा 6 होता है 90 degree को रेडियन में क्या बोलेंगे तो आप सोचोगे सर 180 में मैं कितने का भाग दूँ कि 90 degree आजाए तो आप कहेंगे सर 180C में तो 2 का भाग देना पड़ेगा पाई बटा दो इसी तरह से बेटा अगर आपके पास आजाए 60 डिग्री 60 डिग्री को आप रेडियन में क्या बोलेंगे तो आप तो आप से फोर्मुला तो न लगाएंगे तो ये मैंने आपको सिस्टम सिखा दिया है इस्टेंट आप किसी को बता सकते हो तो आप की डिग्री को रेडियन में क्या बोलेंगे चली तो क्लियर है इसको मैं इरेज कर रहा हूँ चली अब चलो 120 डिग्री की बात करते हैं 120 डिगरी को रेडियन में बदलना है तो आपको होगे सर रेडियन में बदलना है तो पाई बटा एक्सवसी से गुना कर दो मैं आपको बता चुका हूँ रेडियन में बदलना है तो पाई उपर आएगा क्योंकि रेडियन में कौन होता है पाई होता है 188 नीचे आएगा अगर degree में बदलना है radian से degree में बदलना है तो आप कहएंगे 180 उपर आएगा कि कोई degree में बदलना है तो degree में कोन होता है 180, 180 उपर आएगा πai नीचे आएगा तो अब आप कहएंगे शर 6 की टेबल से इसको काट देते हैं 2 पर और तीन पर तो आप कहेंगे सरी आगए दो पाई बटा में तीन रेडियन दो पाई बटा में तीन रेडियन समझ गें मेरी बात आप फिर देखिए एक सो पचास डिगरी ठीक है एक सो पचास डिगरी को आप क्या लिखेंगे तो आप कहेंगे एक सो पचास गुना में पाई बटा में एक सो असी जीरो से जीरो कट गई तीन की टेबल से पाँच और ये च्छे तो आप कहेंगे सर्याएगा पाँच पाई बटा च्छे ठीक है? अब मालो कहीं लिखा आगया आप से उचा जाए कि पाँच पाई बटा च्छे कितने डिगरी के बरावर होता है आपको इंस्टेंट उसी टाइम ही आंसर देना है तो आप क्या करेंगे पाई की जगए पर रखके देखेंगे एक सो असी और बो च्छे से पाई कितने असरी आपको किसी ने आप से पूछा कि बताओ 120 डिगरी को रेडियन में क्या बोलेंगे आप फिर भूल गए कोई बात ने अपने को रटना भी नहीं है आप माइन में कहो कि सरे 120 डिगरी 120 डिगरी को तो मैं लिख सकता हूँ दो गुना में 60 और 60 तो हमें पता ही होता है रेडियन में कितना होता है सदेव पाई बटा 3 अरे 60 90 तक तो कॉमन है यह तो याद रहेंगे आपको हमेशा ठीक है तो आप कोगे सरी यह तो आएगा 2 पाई बटा 3 ऐसे भी कर सकते 1500 डिगरी को रेडियन में क्या बोलेंगे आप तो आप कहेंगे सर देड़ सो यानि कि मैं इसको बोल सकता हूँ 5 गुना में 30 नहीं बोल सकता तो 30 को क्या लिखेंगे आप बोलो पाई बटा 6 रेडियन तो कितना हो गया बटा 5 पाई बटा 6 रेडियन तो बहुत सी एक कॉमन बाते हैं इसका आपको सबको ध्यान रखना है चली तो ये तो होगी सब नॉर्मल बाते ठीक है ना अब अगर माल लो थोड़े से बड़े क्वश्चन आ जाएं उनमें क्या करोगे तो लो बेटा अब अपना टोपिक भूत जवर्दस्त तरीके के साथ स्टार्ट होता है देखो जैसे पहला क्वश्चन है कि 340 डिगरी को रेडियन में बदलिये अब आपको फॉर्मूले क्याव सित्ता पड़ेगी डिगरी बड़ी हो गई ना ठीक है तो आपको होगे सर डिगरी को रेडियन में बदलना है कोई बात नहीं पाई बटा एक सोसी से गुना कर देते हैं ये कट गया अब 2 की टेबल से 17 पर और ये 2 की टेबल से 9 पर तो आपको कि सर कितना आ गया 17 पाई बटा में 9 रेडियन ठीक है तो आप ये सारे सवाल करके देखिएगा कोपी के उपर ठीक है बिल्कुल आलस नहीं करना है आलस कियाना में तो बिटा समस्य आनी स्टार्ट हो जाएगी ठीक है बहुत आसान सब्जेक्ट है और बहुत हार्ड भी सब्जेक्ट है दोनों बाते हैं अच्छे से तरीके से पढ़ोगे तो बहुत असान है अगर मान लो इसको मन लगा के नहीं पढ़ोगे आप ठीक है ये कोई थियोरी नहीं है जिसको आप स्किप कर दोगे और निकाल दोगे आगे कोई भी बात छोड़नी नहीं है मेरी सारी बाते आपने ध्यान से सुननी है ठीक है पिछेतर डिग्रियों बदलना था तो आप को गए सर अब तो 5 की टेबल से चलो फिर 5 की टेबल से बो चलते हैं तो कितने में कटा ये 15 पर और ये 5 की टेबल से कितने में कटा 36 पर ठीक है फिर 5 से कटा ये बटा में 12 जो होता है न वो 15 डिगरी के बराबर होता है अगर आप से 75 डिगरी पुछा जाए तो बताओ किते से गुना करना पड़ेगा इसको 5 से तो 5 पाई बटा 12 ही तो होगा ठीक है इस तरह ऐसे आगे रेडियन जुरूर लिखें आगे रेडियन जुरूर लिखें ठीक है इस तरह एक एक क्वेशन आप स्वेम कर लेंगे यह देखो यह देखो 340 वाला हो गया पिचेतर वाला हो गया 520 वाला हो गया 35 डिगरी वाला हो गया ठीक है अब जैसे माल लो ये 135 वाला हो गया 300 वाला हो गया अब माइनस का गया माल लो जैसे आपको कहा कि माइनस का 300 डिगरी है इसको आप रेडियन में बदल के दिखाऊ तो आपको माइनस से डरना नहीं है आपको ओके सब डिगरी है ना रेडियन में बतलना है पाई बटा 180 से गुना कर दो एक जिरो कट गई चलो अब किसके पाड़े से दो के पाड़े से चलते हैं अबने चलो 6 के पाड़े से 6 पाज़ा और 6 की टेबल से 6 तिया तो आपको ओके सरी आजाएगा माइनस 5 पाई बटा 3 रेडियन राइट बटा इस तरह से हैं ठीके तो माइनस से आपको बिल्कुल ने ड़ना है माइनस अपनी जगा पर बैठा है उसको बैठा रहने दो ऐसे ठीके कलियर तो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ चलो अब आप इसमें कई क्वेश्चन देख रहे होंगे देखो इसमें क्वेश्चन लिखे होंगे माइनस का 37 डिगरी 30 मिनिट ठीक है आप क्वेश्चन देख रहे होंगे 40 डिगरी 20 सेकेंड फिर आप देख रहे होंगे माइनस का 7 डिगरी 30 सेकेंड ठीक है ना और फिर आप ऐसे देख रहे होंगे कौन सा रहे गया एक सबसे बढ़िया क्वेश्चन 5 डिगरी 37 मिनिट 30 सेकेंड ऐसे मिनिट और सेकेंड वाले जो आंसर है इनको कैसे करोगे आप इन डिगरीज को आपने रेडियन में बदलना है कोई बात नहीं जैसे अपने सबसे पहले बात करते है माइनस 37 डिगरी 30 मिनिट माइनस से नहीं डरना है आपको माइनस अपने जगा पर ऐसे कैसा पड़ा रहने पर ठीक है अब हल करते समय काम करते है अपने इस माइनस को एक बार हटा देते है अब आप बिल्कुल फुरी हो गए अपना काम कीजिया आप देखो जब भी इस तरह से मिनिट और सेकिंड वाला क्वेशन आ जाए ना तो सबसे पहले आपको दिये गए कौन को संपूरन रूप से डिगरी में बदलना है संपूरन रूप से कम्प्लेट मिनिट सेकिंड का कोई नाम ही नहीं होना चाहिए उसके अंदर तो आप को के सर ये तो 37 डिगरी है ठीक है और जो आपके पास में 30 सेकिंड था ना 30 सेकिंड 30 मिनिट बताओ एक मिनिट में कितने मिनिट होते है 60 आप डिगरी में बदलना चाह रहे होना अरे जब बड़े में बदलना होता है तो भाग दिया जाता है एक और दो तो आपको गया सर 37 डिगरी तो पहले था ये एक बटा दो आ गया अरे 60 से भाग देने पर ये भी तो डिगरी हो गया के नहीं हो गया ये भी तो डिगरी में बदल गया अब डिगरी डिगरी में जुड जाएगी लोग जी ऐसे चलो एलसियम लो एलसियम लेकर के एड़ करेंगे तो पिछेतर बटा में दो डिगरी अगी कि ने आगी अब बताओ इस डिगरी को आपने बदलना है रेडियन में तो आपको कोगे sear जब भी डिगरी को रेडियन में बदलना है तो गुना कीजी आप पाई बटा 180 से ठीक है तो आप कहेंगे सर 15 के पाड़े से काट दीजिए 5 पर और ये 15 की टेबल से कितने पर 12 पर तो आप कहेंगे सर 5 पाई बटा में 24 रेडियन आंसर आएगा ठीक है पर आपका जो कुश्चन था वो माइनस में था कि माइनस 37 डिगरी 30 मिनिट किसके बराबर आएगा कोई बात नहीं आप इधर रेडियन में भी माइनस लगा दो ठीक है ना माइनस से नहीं घबराना है आपने एक बार माइनस हटा के आप हल कर लो पर लास्ट में आंसर लिखते टाइम माइनस वापिस लगा देना इस तरह से कि माइनस 37 डिगरी 30 मिनिट माइनस 5 पाइ बटा 24 रेडियन के बराबर होगा ऐसे ही अपने चलो एक कॉश्चन ओर लेते हैं चलो अपने कॉश्चन लेते हैं जैसे 40 डिगरी 20 सेकिंड 40 डिगरी 20 सेकिंड तो देखिए आप कहोगे सर इसको हमने क्या बदलना है Radian में बदलना है ठीक है तो मैंने कहा था Radian में बदलने से पहले कौन जो है वो संपुर्ण रूप से किस में होना चीए डिगरी में होना चीए तो आपको ओगे सर ये जो 20 है ना 20 इसमें 2-2 पहले 60 का भाग जिस से ये किस में बदल जाए डिगरी में किता हो गया एक और तीन तो आपको ओगे सर चालिश डिगरी तो पहले था एक बटा तीन डिगरी और आ गई लो जिए डिगरी में बदल गया पूरा भाग देना कितना आ जाएगा 121 बटा में 3 आ जाएगा तो पाई बटा 180 से गुना करना है ठीक है साइद सभावना कम है कटने की कोई दिक्कत नहीं है कितना आ जाएगा 121 बटा में 540 पाई 121 के साथ लगा तेस 121 पाई बटा में 540 रेडियन तो बटा अब मैं ये मान सकता हूँ कि आपको डिगरी से रेडियन में बदलना बहुत अच्छे से आ गया है अभी एक वीडियो और आएगा इस टोपिक का ही जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा रेडियन टू डिगरी ठीक है ना ये आज मैंने आपको सिखाया डिगरी टू रेडियन फिर अगले वीडियो में आपको सिखाएंगे डिगरी से रेडियन टू डिगरी अब देखिए अब ये क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देख लीजिए आप कैसे करेंगे इस क्वेश्चन हों कैसे करेंगे बड़ा देखिए आप सुनू तो आप कहेंगे कि सर देखो ये क्वेश्चन मैंने का ना इसको रेडियन में बदलना है तो दिया गया जो कौन है उसमें मिनिट और सेकंड वाला जो सिष्टम है वो आपको हटाना पड़ेगा यानि कौन को पुर्ण रूप से डिगरी में बदलना पड़ेगा तो यहां से सबसे छोटे से स्टार्ट करते हैं सबसे छोटा क्या है सेकंड है अब इस सेकंड को साथ से भाग दोगे तो ये मिनिट बनेगा मिनिट मैं टुड़ जाएगा तो मिनिट मैं फिर साथ का भाग दोगे वो डिगरी बनेगा ऐसे खरनें समय कि पांच डिगरी है यह हमारा क्या था 27 मिनिट था इसमें 60 का भाग देदो क्योंकि अभी तक तो ये second है 60 का भाग दोगे 30 में 60 का भाग दोगे तो बटा किता आएगा बोलो 30 में दिया मैंने 60 का भाग तो आप कोगे सरी ये क्या उपर मैंने अब देखो एक dash लगेगा उपर क्यों लगेगा क्योंकि मिनिट में बदल गया है, साठ का भाग देती ही, वो सेकेंड वाला क्या बन गया, मिनिट बन गया, मिनिट के साथ जुड़ गया, अब आप देखो, ये एक, ये दो, एक बटा दो है, ऐल्सियम ले लो बटा कितना आ जाएगा, आप कोगे, सर एल्सियम लेंगे, तो 75 बटा में 2, यानि पिछेतर बटा में 2 मिनिट, अब मैं इस मिनिट को फिर साठ से भाग दूँगा, और जैसे ही साठ से भाग दूँगा, ये किस में बदल जाएगा, पूरा डिगरी में बदल जाएगा, चलो, इसको हल करो आप, आप कोगे, किस की टेबल से कट जाएगा, अपने ऐसे करते हैं, 15 की टेबल से करते हैं, 5 पर और 4 पर, तो कितना आ जाएगा, 5 पलस, 5 बटा में 8, तो यानि कितना हो गया, 45 बटा में 8 डिगरी, कितना हो गया बटा, बन गया न डिग्री अब इस डिग्री को रेडियन में बतलो तो आपको ऊगे सर्फ 45 बटा में 8 ठीक है? तो यह हमारा आज का सिस्टम था यानि कि डिग्री को रेडियन में कैसे परिवर्तित किया जाता है ठीक है? ये हमारे सारे question लिखे हुआ है जो मैंने करवा दी अच्छी बात है ठीक है? जो नहीं करवाई मैंने आपको वह आप स्वेम करके देखना कोई भी question में अगर आपको problem आती है किसी भी तरह की समस्य आती है तो आप मेरे बिटा WhatsApp नंबर सेव रखें इन पर आप मुझे message कर सकते हैं कि सर मुझे ये question नहीं आ रहा या मुझे कोई classes देखने में कोई समस्य आ रही है या कोई भी किसी तरह का confusion ओ तो आप मुझे message कर सकते हैं फोन कर सकते हैं ठीक है? चलो तो आज बटा देखो हमारे देखो एक system हमारा और है online classes का जिसमें आपको हम एक प्रशन देते हैं हर वीडियो में उस प्रशन का उत्तर लिख करके आपको comment करना होता है ठीक है? तो आपको बटा मैं यहाँ पर एक प्रशन दूँगा आपको उसका answer लिख करके comment करना है तो देखिए आज का हमारा प्रशन क्या है? देखिए माइनस का 7 degree 30 minute यह आपको degree में कौन दिया हुआ है? ठीक है? इसका answer क्या होगा? आपको मुझे लिख करके send करना है एक मिनिट रुको ठीक है बटा? तो आप मुझे बताएंगे इसका answer क्या होगा? पाई बटा में 24 होगा बी ओप्शन पाई बटा में 24 रेडियन या पाई बटा में 24 माइनस पाई बटा में 24 रेडियन या फिर माइनस पाई बटा में 36 रेडियन और डी ओप्शन आपके पास में है पाई बटा में 36 रेडियन तो जो सही ओप्शन होगा आप उसको लिख करके देखिए आपने देखो एक मेरी बात सुझेगा सबसे पहले हर वीडियोस को आपने तीन बार देखना है तीन बार देखने के बाद में आपने कमेंट करना होता है ठीवियोस ठीड़ है? कि हमने तीन बार वीडियो देख लिया फिर आपको जो हमने आप से Question पोचा है उसका answer लिखना है यहाँ पर A, B, C, D जो भी है जो भी सही option होगा वो लिखना है और नीचे आपका name लिखना है ठीक है सबी विद्यारतियों को हम यही कहते हैं कि पहले आप दो बार वीडियो को बड़े ध्यान से देखिए और तीसरी बार वीडियो को देख करके अपनी fair copy प ठीक है ना तो इसलिए बेटा आप बिल्कुल प्रिपेर हो जाएए हर टोपिक को ध्यान से देखते जाएए तो आगे के टोपिक में आपको समस्या नहीं आएगी तो ठीक है बेटा आज के लिए दन्यवाद